तो वेलकम वेलकम वेलकम, स्वागत है आप सबका to this revision of SA 560। SA 560 क्या कहता है? Subsequent event. सर इसका नाम सबसीक्वेंट इवेंट क्यों है? क्योंकि पांच के बाद छह आता है, पांच के सबसीक्वेंटली छह आता है, तो इसका नाम सबसीक्वेंट इवेंट है। तो सबसीक्वेंट इवेंट को कैसे याद रखेंगे? मैंने कहा 500 सीरीज का पार्ट है, हाँ, और पांच के बाद सबसीक्वेंटली छह आता है, तो 560 इज सबसीक्वेंट इवेंट्स। अब सबसीक्वेंट इवेंट दो प्रकार के होते हैं, ये हम सबको पता है। सर क्या क्या? मैंने कहा एक तो आपके डेट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट से डेट ऑफ audit रिपोर्ट तक, और दूसरे जो डेट ऑफ audit रिपोर्ट यानी audit रिपोर्ट साइन करने के बाद जो आपको कोई फैक्ट्स वगैरह पता चलते हैं वो इसमें आ जाते हैं। ठीक है सर, सबसे पहले सर एक बात बताओ, डेट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या है? सीधी भाषा में बोलूं तो 31 मार्च, यानी सपोज आप 31 मार्च 24 की बैलेंस शीट बना रहे हो तो that is the date of financial statements, यानी date of the end of the latest period covered by financial statement, जिसको आप बैलेंस शीट डेट भी बोल सकते हो। Sir date of audit report क्या है? जिस दिन audit रिपोर्ट में साइन होता है एज पर SA 700, वही डेट ऑफ audit रिपोर्ट होती है। अब ये कहता है दो तरह के इवेंट्स होते हैं, मैं पहले वाले की बात कर रहा हूं जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट और audit रिपोर्ट के बीच में होते हैं। सर क्या दो इवेंट्स होते हैं? एक होते हैं एडजस्टिंग, एक होते हैं नॉन एडजस्टिंग। एडजस्टिंग इवेंट का क्या मतलब है? जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट की डेट थी उस दिन कुछ कंडीशन एग्जिस्ट करती थी, उसको लेके अगर आपको कोई इवेंट एविडेंस देता है तो that is a adjusting event, यानी which provide the evidence of the conditions which were existing on the date of financial statement. Example के तौर पे मैंने अपना एक डेटर था उसका प्रोविजन बना रखा था क्योंकि मुझे लग रहा था इससे पैसे नहीं आएंगे, एंड एक्चुअल में उससे पैसे नहीं आए। एक्चुअल में मुझे पता चला फाइनेंशियल स्टेटमेंट की डेट और audit रिपोर्ट की डेट से पहले उसका दिवालिया निकल गया। क्या ये एडजस्टिंग इवेंट है? हाँ सर, ये एडजस्टिंग इवेंट है। अगर आपका डेटर इंसॉल्वेंट हो जाता है audit रिपोर्ट से पहले पहले, this is a adjusting event. अब आपको उसका प्रोविजन बढ़ाना पड़ेगा। So declaration of the insolvency of a major debtor किसके बीच में? Between the date of financial statement and date of audit report, it is an example of an adjusting event. Sir एक एग्जांपल और बताओ। तो मैंने आपको एक एग्जांपल और बताया था सर, किसका? वेजेस वाला। मैंने कहा था गरीबों को भूलना नहीं है, ठीक है, उनको भी ध्यान रखना है। तो वेजेस वाला एग्जांपल क्या था? सपोज मैंने 31 मार्च 2024 को इनका एक प्रोविजन फॉर वेजेस बना रखा था। सर प्रोविजन फॉर वेजेस क्यों बना रखा था? मेरा वर्कर्स के साथ ना डिस्प्यूट चल रहा था। वर्कर्स कहते हम इतनी मेहनत करते हमारी वेजेस बढ़ाओ। मैंने कहा तुम इतनी मेहनत करते हो, मैं इतनी कमाई करता हूं तो मैं क्यों बढ़ाऊं, ठीक है। ऐसे ना वर्कर्स और मेरी लड़ाई चल रही थी। अब ये जो केस है ये अल्टीमेटली कैसे डिसाइड हुआ? इसमें डिसाइड हुआ मुझे वर्कर्स को 15 करोड़ देने हैं। सर क्या बात करो, मेरे को 15 करोड़ देने हैं। अब ये जो 15 करोड़ देने हैं इसका प्रोविजन कितना बना रखा था सर? 31 मार्च को मैंने इसका प्रोविजन 10 करोड़ बना रखा था। क्या ये भी एक एडजस्टिंग इवेंट है? हाँ ये भी एडजस्टिंग इवेंट है। मुझे 5 करोड़ की एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी, 5 करोड़ से कहीं ना कहीं प्रोविजन को बढ़ाना पड़ेगा। तो ये दो छोटे छोटे एग्जाम्पल्स जो आपको ध्यान रखने हैं, इंसॉल्वेंसी ऑफ डेटर और गरीब वर्कर को मत भूल जाना, उसको भी अपने को ध्यान रखना है। यानी Legal claim which is settled outside the court, किसका क्लेम था? वर्कर का क्लेम अपन ने सेटल किया। इसके बाद सर और एग्जांपल बताओ, मैंने कहा non adjusting event. Non adjusting event क्या है? ये भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की डेट और audit रिपोर्ट की डेट के बीच में होते हैं, बट ये कौन सी कंडीशंस का एविडेंस देते हैं? उन कंडीशंस का जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट की डेट के बाद हुई। यानी इनका फाइनेंशियल स्टेटमेंट से वैसे तो कोई लेना देना नहीं है थर्टी फर्स्ट मार्च से, बट क्योंकि ये इवेंट इतने इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में यूजर को पता होना चाहिए, तो इसका डिस्क्लोजर होना चाहिए। एग्जाम्पल बताओ sir, fire in the factory run run run. तो पहला पॉइंट तो सारे बच्चे याद रखना, fire in the factory run run run, यानी अगर फायर हो गई और आपकी इन्वेंट्री जल गई तो दिक्कत हो जाएगी, डिस्ट्रक्शन ऑफ इन्वेंट्री। तो मैंने कहा कुछ गया पर कुछ नया भी आया था। सर नया वाला क्या था? अगर इस टाइम पीरियड में कंपनी ने कोई शेयर कैपिटल इशू करी है तो वो इसका पार्ट बन जाएगी, या फिर अगर इसने कोई मर्जर किया है तो वो भी इसका आ जाएगा। तो तीन पॉइंट ध्यान रखना सर। मैंने कहा क्या क्या, एक तो डिस्ट्रक्शन ड्यू टू फायर, दूसरा नया क्या था, मैंने कहा न्यू शेयर कैपिटल, एंड तीसरा मर्जर। देखो मैं बताऊं ना, आईसीएआई ना बड़ी बदमाश है सर। बदमाश क्यों? पूरा चैप्टर में इतनी प्यारी प्यारी बातें थी, वो पूछेगा ये लप्पू सा टॉपिक और ये तीन नंबर में आ जाता है, तो पॉइंट्स ना याद नहीं आते। तो अगर ऐसे याद रखोगे ना, थोड़ा नया था, कुछ डिस्ट्रक्ट हो गया, और नया कैसे हुआ, मैंने कहा मर्जर से, तो इस तरह से तुमको तीनों बातें ध्यान रह सकती हैं। क्लियर है? क्लियर है सर। अब फिर आता है हमारा favourite topic. Sir favourite topic में क्या था? मैंने कहा फेवरेट टॉपिक में कुछ भी नहीं है, ठीक है। ये जो फेवरेट टॉपिक है इसमें सबसे आसान चीज थी, इसमें हमने audit प्रोसीजर करने हैं। तो audit प्रोसीजर करते हैं हमको कौन सा एविडेंस चाहिए, हमारा एविडेंस कैसा हो, सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस हो। यानी अगर आपको सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस चाहिए किसको लेके, जिन भी इवेंट्स का एडजस्टमेंट या डिस्क्लोजर होना चाहिए, एडजस्टिंग इवेंट का एडजस्टमेंट, नॉन एडजस्टिंग का डिस्क्लोजर, ऑब्वियस सी बात है। तो जिन इवेंट्स का एडजस्टमेंट और डिस्क्लोजर होना चाहिए, क्या उनका एडजस्टमेंट और डिस्क्लोजर हुआ? तो मैंने कहा तुमको मेहनत करने की जरूरत नहीं है, मैनेजमेंट का काम है। मैनेजमेंट का काम है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फोर कहता है कि जो एडजस्टिंग है उसका एडजस्ट करे, जो नॉन एडजस्टिंग है उसका डिस्क्लोजर करे। तो तुम मैनेजमेंट से समझो कि वो कैसे इन इवेंट्स को आइडेंटिफाई करता है, फिर उनसे पूछो क्या उनको ऐसा कोई इवेंट मिला। तो पहले समझा फिर पूछा, पहले understand the management procedure to identify such events, then ask them, inquire them whether they have identified such event. Sir management बड़े बोरिंग लोग हैं, ये हमने पहले भी सीखा था। तो जब बोरिंग लोग हैं तो तुम दो चीजें रीड करोगे इस बार, क्या वापस MOM, that is the minutes of the meeting. जो भी मीटिंग्स हुई है after the date of financial statement उनके मिनट्स देख लो। मैंने कहा वेरी गुड। साथ में और क्या रीड करें, मैंने कहा एक नई चीज आई है मार्केट में जिसका नाम है interim financial statement. Interim financial statement जैसा कि नाम भी बताता है, ये कंप्लीट ईयर के फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं है, लेट्स से क्वार्टरली फाइनेंशियल स्टेटमेंट है। तो जो भी क्वार्टरली फाइनेंशियल स्टेटमेंट अगर अवेलेबल है, इसने कहा if any, if they are available then आप इनको भी देख के चल सकते हो, हो सकता है आपको कोई सब्सिक्वेंट इवेंट पता चल जाए। बट ये सब चीजों से क्या आपको संतुष्टि मिल रही है? मैंने कहा नहीं। जाते जाते हलवा और चने ले लेना। मैंने कहा हलवा और चने का क्या मतलब है? Written representation. Written representation management से और टीसीडब्ल्यूजी से किस चीज को लेके कि जितने भी इवेंट्स का एडजस्टमेंट और डिस्क्लोजर होना था उनको उन्होंने एडजस्ट और डिस्क्लोज कर दिया है। Whatever events required adjustment और disclosures they have been adjusted and disclosed.
पता नहीं मेरा दिल कहता है ये वाला टॉपिक आईसीएआई पूछेगा, ठीक है। इंटर लेवल पे this topic is very important, this should be asked by ICAI someday, ठीक है। एंड इसके बाद हमने पूछा, आपने मेरे से पूछा सर आप इंक्वायरी इंक्वायरी का गाना गा रहे थे, इंक्वायरी करनी किस चीज को लेके है? तो ये तो सबसे लाइट टॉपिक था, इसमें तो कुछ था ही नहीं। बैलेंस शीट में चेंजेस आते हैं तो बैलेंस शीट को लेके ही इंक्वायरी करो, यानी आप पहले लाइबिलिटी के बारे में पूछो। लाइबिलिटी में क्या आती थी? बीसीजी, बोरिंग्स, कमिटमेंट्स, गारंटीज। जो भी बोरिंग्स, कमिटमेंट्स एंड गारंटीज है उनसे पूछो क्या कोई नई बोरिंग्स, कमिटमेंट्स एंड गारंटीज आई। फिर उसके बाद आप एसेट्स के बारे में तीन पॉइंट पूछोगे। मैंने कहा क्या, क्या आपने कोई एसेट सेल किया या परचेज किया या प्लान किया या ले गई, ले गई। सर कौन ले गई? गवर्नमेंट ले गई, यानी any asset has been appropriated by the government और डिस्ट्रॉयड बाय फायर और फ्लड। एंड लास्ट पॉइंट क्या था? डेटर्स वाला। सर डेटर्स वाला मतलब any information which is related to the recoverability of debtor. क्या कोई ऐसा इवेंट अकर हुआ which is relevant to the recoverability of assets, उसको आप देख लो। लायबिलिटी हो गया, एसेट्स हो गया, क्या बचा बैलेंस शीट में? कैपिटल। कैपिटल कैसे कैसे आ सकती है? अब तो तुम फाइनेंशियल मैनेजमेंट भी पढ़ते हो, बताओ कैपिटल कैसे आती है? इक्विटी से और डेट से। वेरी गुड। तो वही पूछो, क्या आपने कुछ इक्विटी कैपिटल रेज करी, क्या आपने कोई डिबेंचर्स इशू करे, यानी इंक्रीज इन द कैपिटल और issuance of debt instrument. Sir पांच पॉइंट हो गए। हाँ, कंटिंजेंट लायबिलिटी कह रही है, मेरे को भी देख लो क्योंकि वो नीचे है ना नोट्स टू अकाउंट्स में। तो लास्ट पॉइंट आ जाएगा any development regarding the contingencies. I think these points are more than enough. इसके बाद के पॉइंट्स में कुछ नहीं है। अकाउंटिंग एस्टिमेट्स को लेके आप इंक्वायरी कर सकते हो, अकाउंटिंग पॉलिसीज को लेके इंक्वायरी कर सकते हो। सर एक बात बताओ, ये क्या है? Meaning of the date of financial statements issued. किसको इशू करते हैं? किसको इशू करते हैं? मैंने कहा ये वो डेट है जिस दिन financial statement along with the audit report is issue to the third party. ये हमको कैसे पता चलेगी? कंपनीज एक्ट में देखो, कंपनीज एक्ट आपको बताएगा किस दिन इशू होती है, यानी it depends on the regulatory environment, ठीक है, कि आपका रेगुलेटरी एनवायरनमेंट क्या है, लॉज एंड रेगुलेशन कैसे है। प्लस इसको आप फाइल करोगे with the regulatory authority, generally ROC वगैरह के साथ फाइल किया जाता है। अब दो बातें ध्यान रखना सर, क्या ये डेट पहले नहीं हो सकती? किससे पहले नहीं हो सकती? audit रिपोर्ट के साइन होने से पहले। जब तक audit रिपोर्ट साइन नहीं होगी तब तक आप ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसी को नहीं दोगे। एंड सेकंड डेट क्या थी? जिस दिन एंटिटी को audit रिपोर्ट मिलती है उससे पहले नहीं हो सकती, यानी इट कैन बी एट और लेटर देन। ये हो सकती है उस दिन या उसके बाद, उससे पहले नहीं हो सकती। किस दिन और किसके बाद हो सकती है सर? जिस दिन audit रिपोर्ट साइन हो रही है, यानी date of the audit report, या जिस दिन कंपनी को वो audit रिपोर्ट मिली है, यानी the audit report is provided to the entity. इन दो दिन हो सकती है या इनके बाद हो सकती है, इनसे पहले ये डेट नहीं हो सकती। क्लियर है? क्लियर है सर। अब सारे के सारे बच्चे लेंगे चैन की सांस एंड ब्रीद आउट। अब आता है थोड़ा सा मसाला। सर क्या? मैंने कहा आप ध्यान से सुनते जाना, मजा आएगा। अभी तक मैं आपको क्या बोल रहा था, सबसीक्वेंट इवेंट क्या होता है? डेट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट से लेके date of audit report, this was the first type of subsequent event. तो सर सेकंड वाला क्या है?
audit रिपोर्ट के बाद कोई फैक्ट पता चला, audit रिपोर्ट के बाद कोई फैक्ट पता चला तो सर हमारी कोई ऑब्लिगेशन थोड़ी है। मैंने भी यही बोला, मैंने भी यही बोला, मैं भी तुम्हारी साइड से हूं। मैंने कहा हमारी कोई ऑब्लिगेशन नहीं है इसके बाद, बट सर अगर ये कोई मटेरियल फैक्ट है, यानी अगर आपको पहले पता होता तो आप अपनी audit रिपोर्ट अमेंड करते हैं। सर ये तो बड़ी चिंता की बात है। तो मैंने कहा चिंता मत करो, मैनेजमेंट के पास चलो। आप मैनेजमेंट के पास चल के डीडीआई करते हैं। मैंने कहा डीडीआई का क्या मतलब है? Discuss with the matter, discuss this matter with the management TCWG. उनसे डिटरमाइन करो क्या वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अमेंड करेंगे, अगर करेंगे तो कैसे करेंगे, यानी inquire how they plan to address the matter. अब अगर वो अमेंडमेंट कर रहे हैं तो बताओ हमारे पास एज अ ऑडिटर दो ऑप्शन क्या थे? सर इतना याद है कि एक ऑप्शन में काम ज्यादा था और एक ऑप्शन में काम उतना ही था जितनी जरूरत है। वेरी गुड। तो जिसमें काम ज्यादा है वो सिंपल सी बात कहता है कि आपने अपने audit प्रोसीजर अमेंडमेंट पे तो करने ही है, ठीक है, साथ ही साथ आपने अपने audit प्रोसीजर्स को एक्सटेंड करना है to the date of new report. Sir इसका क्या मतलब है? मैंने कहा सुनो, अभी तक तुम्हारे लिए सबसीक्वेंट इवेंट क्या थे? डेट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट और डेट ऑफ audit रिपोर्ट तक। हाँ सर। अब अगर ये डेट ऑफ audit रिपोर्ट आगे खिसक जाएगी, अगर ये डेट ऑफ रिपोर्ट आगे खिसक जाएगी तो क्या तुम्हारे सबसीक्वेंट इवेंट भी यहां तक हो गए? हाँ सर। तो मैंने कहा इस पीरियड में भी आपको सबसीक्वेंट इवेंट पहचानने पड़ेंगे, ये आपका एडिशनल काम हो जाएगा। तभी ये कह रहा है extend the audit procedure to the date of new report, यानी रिपोर्ट डेट खिसक गई तो तुम्हारे प्रोसीजर भी एक्स्ट्रा हो जाएंगे। एंड फिर लास्ट में सिंपल सी बात है, जो आपकी नई audit रिपोर्ट है this should not be dated earlier than the approval of financial statement, यानी जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट अप्रूव होंगे तभी आप रिपोर्ट दोगे। बेसिक है, बेसिक है सर। अब कई बच्चों ने बोला सर क्या ये मेरे को नहीं करना, मुझे तो सर ये नहीं करना, मुझे एक्स्ट्रा प्रोसीजर नहीं करना है, जितनी अमेंडमेंट हो रही है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में बस उतना उतना प्रोसीजर करूंगा, बाकी मेरे से मत कराओ। मैंने कहा बिल्कुल ठीक है। अगर आपका लॉ रेगुलेशन मैनेजमेंट को अलाउ करता है कि वो सिर्फ उतना ही चेंज करे जितना सबसीक्वेंट इवेंट की वजह से हो रहा है, तो आप भी अपने audit प्रोसीजर्स को रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो टू द अमेंडमेंट। ठीक है, ठीक है सर। अब इसमें दो ऑप्शन क्या थे चैट बॉक्स में बताओ। अब इसमें दो ऑप्शन क्या थे चैट बॉक्स में बताओ जल्दी से सारे बच्चे बताइए जी, क्या क्या दो ऑप्शन है, कैसे मेरे यूजर को पता चलेगा कि मेरे जो audit प्रोसीजर्स हैं these are restricted to the amendment. मैंने सिर्फ अमेंडमेंट पे audit प्रोसीजर करे हैं। Dual dating very good, and second option है ईओएम और ओम पैरा। प्रैक्टिकली ईओएम ही यूज होता है, बट आप दोनों लिखोगे एग्जाम में ईओएम और ओम पैरा। तो ये कहता है आप अपनी audit रिपोर्ट पे एक एडिशनल डेट डाल दो, वो एडिशनल डेट दिखाएगी आपने क्या एडिशनल प्रोसीजर्स करे ऑन दैट अमेंडमेंट। या आप क्या कर सकते हो, मैंने कहा एम्फेसिस ऑफ मैटर डाल सकते हैं हम, एम्फेसिस ऑफ क्या बोल रहे हो सर, एम्फेसिस ऑफ मैटर या अदर मैटर पैरा डाल सकते हैं, जो ये बताएगा कि हमने क्या एडिशनल प्रोसीजर्स करे ऑन द अमेंडमेंट। क्लियर है? क्लियर है सर, डन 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 डन। अब सारे बच्चे देखो इधर, किधर, इधर। मैंने अभी तक क्या माना, मैनेजमेंट ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अमेंड किया।
अगर मैनेजमेंट का मैं अमेंड ही नहीं कर रहा, मेरी मर्जी, तो मैंने कहा इस टाइम पे देखना audit रिपोर्ट तुम्हारे हाथ में है या मैनेजमेंट के हाथ में है। अगर तो आपके हाथ में है और आपको पता था ये एरिया मटेरियल है, modify your opinion as per SA 705। But अगर ये audit रिपोर्ट मैनेजमेंट के हाथ में दे चुके हो तो उनको बोलना आगे किसी और को ना दे, आगे किसी और को ना दे, यानी it should not be issue to the third party. अगर उसने थर्ड पार्टी को इशू कर दी क्या करेंगे? लीगल एक्शन करेंगे। हम इस केस में क्या करेंगे? लीगल एडवाइस लेके एक्शन करेंगे, यानी हम उनको रोकेंगे। अब इसके बाद वाला टॉपिक क्या कहता है? मैंने कहा इसके बाद वाला टॉपिक एकदम ऊपर वाले से सेम है, बस ऊपर वाले में यह था कि थर्ड पार्टी के हाथ में रिपोर्ट नहीं पहुंची थी, इस केस में थर्ड पार्टी के हाथ में रिपोर्ट पहुंच चुकी है। तो सारे के सारे पॉइंट सेम रहेंगे, बस दो पॉइंट एडिशनल आएंगे। क्या? क्योंकि थर्ड पार्टी के हाथ में रिपोर्ट पहुंच चुकी है तो आपको मैनेजमेंट के स्टेप्स देखने पड़ेंगे कि मैनेजमेंट ने क्या कदम उठाए ये इंश्योर करने के लिए कि थर्ड पार्टी इस पुरानी वाली रिपोर्ट पर रिलाई ना करे। ठीक है सर। एंड सेकेंड थिंग, ये बड़ा ही मजेदार पॉइंट है, एक यूजर ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, उसके पास पुरानी रिपोर्ट भी पड़ी है क्योंकि थर्ड पार्टी के पास पहुंच चुकी है रिपोर्ट्स, उसके पास पुरानी रिपोर्ट भी है, नई रिपोर्ट भी है। क्या उसके मन में सवाल नहीं आएगा इन्होंने नई रिपोर्ट क्यों निकाली? क्या वो रीजंस नहीं जानना चाहेगा नई रिपोर्ट के? हाँ सर, जानना चाहेगा। तो क्या आप उसको नई रिपोर्ट में वो रीजंस बताओगे? बताएंगे सर। कौन से पैरा में? वही सेम वाले पैरा, ईओएम और ओम पैरा यूज करके आप उसको वो रीजंस बता सकते हो। अब मैनेजमेंट फिर निकम्मी निकली, वो कहते हैं हम अमेंडमेंट नहीं करेंगे। एंड इस बार दिक्कत क्या है? रिपोर्ट थर्ड पार्टी के पास पहुंच चुकी है। क्योंकि रिपोर्ट थर्ड पार्टी के पास पहुंच चुकी है, एज अ ऑडिटर आप उनको रिक्वेस्ट करो, आप उनको नोटिफाई करो कि आप चाहते हो फ्यूचर में इस रिपोर्ट पे कोई रिलाय ना करे। You seek to prevent future reliance on the audit report. अगर फिर भी मैनेजमेंट कोई एक्शन नहीं लेता, मैनेजमेंट कोई स्टेप्स नहीं लेता, तो तुम क्या करोगे? लीगल एक्शन लेंगे। डन डना डन डन। सो यहां हमारा पूरा का पूरा SA 560 की डिटेल रिवीजन कंप्लीट होती है। I hope all the concepts are clear, I hope everything is clear. And just let me tell you, अपन ने जिस प्रेम पूर्वक तरीके से इस एसे को कर लिया ना, मजा आ गया मुझे तो। ठीक है, जल्दी से बताइए क्या आपको मजा आया नहीं आया, फटाफट बताओ। Did you enjoy SA 560? ऐसा नहीं लगा कि अगर क्या मसालेदार चीज करी, मजा आ गया sir. Done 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 done, yes. तो यार that's all for today, that's all for right now. यूं ही खुशी खुशी मन लगा के पढ़ते रहे, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे और audit में एग्जेम्पशन तो कम से कम स्कोर करेंगे। लगे रहो, have an awesome day ahead. हम हैं राही audit के, फिर मिलेंगे चलते चलते, लगे रहो।